दोस्तों, कॉलोनी में आपको मटकी लगी दिख रही है तो मटकियाँ लगाते हैं हम, फिर उसके बाद ब्रीड कराते हैं birds की दोस्तों। तो फिर क्या होता है कि बच्चे निकलते हैं, अंडे देते हैं birds और फिर ऐसे बच्चे निकलते हैं और बच्चे बढ़ते जाते हैं, फिर ऐसे हो जाते हैं, फिर उसके बाद दोस्तों और बढ़ जाते हैं तो ऐसे हो जाते हैं, फिर उसके बाद और बढ़ते हैं, ऐसे होते हैं और फिर एक दिन मटकी से बाहर आ जाते हैं। तो फिर मटकी से बाहर आने के बाद उन बच्चों का क्या मैनेजमेंट करना है, उनको एडल्ट कैसे कराना है, कैसे क्या करना है दोस्तों, तो इस वीडियो में हम आपको वही बताएंगे। दोस्तों, मैं गुलरेज उस्मानी welcome करता हूं आपका budgies bird and beauty channel में और उम्मीद करता हूं कि आपके birds भी बहुत अच्छे होंगे और आप अपने birds का बहुत अच्छे से ख्याल भी रख रहे होंगे। दोस्तों दोस्तों ये जो आप पिंजरे में देख रहे हैं ये है पहली पीढ़ी यानी कि ब्रीडर पेयर, breeding पेयर, और इसके बाद जो तैयार होगी वो होती है दूसरी पीढ़ी, जिसे हम बोलते हैं patthe, जिन्हें patthe बोलते हैं या हम बच्चे बोलते हैं, जो कि दूसरी नस्ल हम तैयार करते हैं। तो पहली पीढ़ी के बाद दूसरी पीढ़ी कैसे तैयार की जाए और पट्ठों को कैसे अलग किया जाए माँ बाप से और कब अलग किया जाए और उनकी किस तरह से care करी जाए दोस्तों, क्योंकि इनसे तो हम ब्रीड ले रहे हैं, इनके बाद अगली पीढ़ी हमें तैयार करना है पट्ठों की, अगली नस्ल तैयार करना है, उससे ब्रीड लेना है हमें दोस्तों, क्योंकि ये तो तीन चार साल के बाद बेकार हो जाएंगे। तैयारी हमें ये करना पड़ती है दोस्तों कि अगले हमारे जो lovebird हो, breeding पेयर हो, वो किस तरह से तैयार हो। तो आज ये वीडियो इसी पे है और मैं दिखाता हूँ आपको कुछ patthe दिखाता हूँ अभी तो फिलहाल जो हमने अलग करे हुए हैं, क्योंकि हमें उनसे भी ब्रीड कराना है इन्हीं की तरह, जैसे ये ब्रीड कर रहे हैं ऐसे ही वो ब्रीड करेंगे। दोस्तों ये देखिए आप finch के patthe हैं और ये मैंने अलग कर दिए थे। कब कर दिए थे? जब इनकी चोंच काली थी, यानी कि उसमें कालापन था कहीं ना कहीं, तब अलग कर दिए थे। और इनकी चोंच एकदम गुलाबी हो जाती तो फिर पहचानना ही मुश्किल हो जाता कि ये बड़े हैं या छोटे हैं। और आपको भी दिख रहा होगा कुछ की चोंच काली बची है अभी भी हल्की सी नोक नोक पे। तो इस तरह से दोस्तों हर एक की एक अलग पहचान होती है, फिर मुश्किल हो जाता है पहचानना। और इतनी जल्दी भी हमें अलग नहीं करना है कि ये सेल्फ ना हुए हों, patthe पूरी तरह से सेल्फ हो जाएं। दस दिन की बजाय आप बीस दिन में पकड़िए। मैं भी ऐसी करता हूँ दोस्तों, काफ़ी लेट पकड़ता हूँ कि जा कहाँ रहे हैं, कॉलोनी में ही तो हैं, लेकिन अच्छी तरह से सेल्फ हो जाएं, खाने लगें दाना खुद, आत्मनिर्भर हो जाएं। <laughs> आत्मनिर्भर आपने सुना होगा एक लफ्ज़ है, तो ये आत्मनिर्भर हो जाएं, फिर इनको आप पकड़िए और फिर ये यहाँ पे और भी आत्मनिर्भर हो जाएंगे पूरी तरह से।
और आप केज breeding करा रहे हो या कि आप कॉलोनी breeding करा रहे हो, आपको पट्ठों को अलग करना ही है दोस्तों, कोई सी भी आप breeding करा रहे हो, क्योंकि इससे बहुत सारे नुकसान होते हैं। एक नुकसान तो ये कि अंडे ख़राब होते हैं, जो इनके पेरेंट्स डबल से अंडे दे देते हैं, ये घुस के उनको ख़राब करते हैं। दूसरा ये कि इनको भी मार देते हैं, उनके पेरेंट्स भी मार देते हैं और दूसरे भी मार देते हैं। जो जैसे कॉलोनी में आप breeding करा रहे हैं तो दूसरा कोई इनको मार देगा, ज़ख्म हो जाएगा, इनका नुकसान पहुंचाएगा, इनके सर फोड़ देगा या टांगें काट देते हैं। और ये वो patthe हैं जो मैंने अलग किए हुए हैं lovebird के, आपको दिख रहा होंगे दोस्तों। और इनकी सेहत भी आपको दिख रही होगी कि सब एकदम बिल्कुल चुस्त और तंदुरुस्त हैं। अब मैं दिखाता हूँ आपको कॉलोनी में जाके कि मैं कैसे पहचानता हूँ इनको, lovebird के पट्ठों को। दोस्तों देखिए, मैं खड़ा हुआ हूँ कॉलोनी के अंदर और ये जो आप lovebird देख रहे हैं इसमें छोटे patthe भी हैं और बड़े भी हैं। अब जब ये मटकी से बाहर निकल आते हैं तो finch के patthe तो आप पहचान सकते हैं, बजरी के भी पहचान सकते हैं आसानी से, लेकिन इनके भी पहचान सकते हैं, लेकिन कुछ ही दिनों में इनकी पहचान ख़त्म हो जाती है बहुत जल्दी। तो दोस्तों इनका क्या करते हैं हम कि ये जो दिख रहा है आपको, इसके बाद वाली जो पोजीशन आती है इनकी, तो उसमें क्या होता है कि थोड़े से पर आ जाते हैं इनके, बल्कि पर अच्छे खासे आ जाते हैं, बस ये मटकी से बाहर निकलने वाले होते हैं। ये देखिए, ये जो इस तरह के होते हैं, ये इनके पर आ चुके हैं, लेकिन अब ये मटकी से बाहर नहीं निकले। तो इतने जब पर आ जाते हैं तो हम इनके रिंग डाल देते हैं पैर में। ये देखिए आप, इनको पकड़ के और इस तरह से रिंग डाल देते हैं पैर में दोस्तों, कट रिंग डाल देता हूँ मैं। तो उससे क्या होता है कि ये पहचान आ जाते हैं, ये कहीं भी रहेंगे फ़ौरन पहचान आ जाएंगे, बड़ों में और इनमें पहचान ये हो जाती है। तो पैर देख लेते हैं हम। और अब इनमें भी ये होता है दोस्तों कि कुछ किस्तों में निकलते रहते हैं कि 10 12 15 के पहले डाले थे, अब 15 20 के बाद में डाल रहे हैं, तो फिर क्या करते हैं हम पैर बदल लेते हैं, किसी के सीधे पैर में डालते हैं, किसी के उल्टे पैर में डालते हैं, और फिर रिंग के कलर भी अलग-अलग मंगा लेते हैं कि ये पिछले बार निकले थे उनके हैं, थोड़ा आसानी से पहचान आ जाते हैं। तो इस तरह का काम अच्छा होता है कि आप रिंग डाल दें तो रिंग से पहचान आ जाते हैं। और रिंग में नंबर भी होता है दोस्तों, सबका नंबर अलग-अलग होता है, तो जो भी लेता है उसे डीएनए वगैरह अगर कराना है तो उसकी भी आसानी होती है डीएनए कराने की। हालांकि एक रिंग आपको 18-20 रुपए का ज़रूर पड़ता है, लेकिन उससे आसानी बहुत हो जाती है, क्योंकि बर्ड भी आपका सस्ता नहीं होता है, lovebird जो होता है। और अगर आप देखें दोस्तों, सेहत देखिए इनकी, हाँ फुल रुआ है बेहतरीन। और देखिए आप, ये lovebird का बच्चा है, लेकिन आपको दिख रहा है कितना अच्छा दिख रहा है, बिल्कुल सेहतमंद है एकदम। और रुए की बात करें तो देखिए ये इधर भी, ये पूरी तरह से देखिए हेल्दी है, अच्छा खासा, कहीं से भी ऐसा दुबला नहीं दिख रहा है। और रुआ हद से ज़्यादा ही है, मतलब कम नहीं है कहीं से भी। तो ये सेहतमंद बच्चों की एक पहचान होती है।
और दोस्तों, आपने पट्ठों को जब अलग कर दिया तो फिर आपको खिलाना पिलाना भी अच्छी तरह से, आप उनको बहुत ही प्यार से पालिए, क्योंकि उन्हीं से ही सब कुछ है और वही आपके अच्छे बर्ड बनेंगे, बेहतरीन तैयार होंगे, तो उनको अच्छा खाना पीना दीजिए और सॉफ्ट फूड भी देते रहिए। अब जैसे ये बजरी है, पट्ठे मैंने रखे थे, अब इनके मटकी तो लगाने की ज़रूरत है नहीं जब तक कि ये एडल्ट नहीं हो जाते पूरी तरह से। तो अब आप इनको ये करिए कि सॉफ्ट फूड देते रहिए, हफ्ते में दो बार तीन बार आप इन्हें सॉफ्ट फूड दीजिए, एक फूड दे सकते हैं, अंडा दीजिए एक फूड वगैरह, और पालक मेथी हरा धनिया वगैरह जैसे budgies है तो वो दीजिए। patthe हैं lovebird के तो उनको आप वो दस तरह का जो दाना मैंने बताया था भिगा के, दस तरह के जो अनाज होते हैं नौ दस तरह के, वो आप सारे भिगा के वो दे सकते हैं सॉफ्ट फूड हफ्ते में दो बार, क्योंकि ज़्यादा देंगे तो कहीं ना कहीं मोटे होने का भी डर होता है, तो इन्हें एक बैलेंस डाइट देना है दोस्तों। बाकी सीड मिक्स वही रहता है जो कि बड़ों का होता है, तो सीड मिक्स तो हमें वही देना है। और जो patthe आपके घर के होते हैं और आप घर के पट्ठों को तैयार करके एडल्ट पेयर बनाते हैं, उसकी बात ही अलग होती है दोस्तों। वो आपसे पूरी तरह से घुले मिले होते हैं, मानुस होते हैं, घर के होते हैं, और आप जैसे चाहें उन्हें सदा सकते हैं, रख सकते हैं, अच्छी तरह से आप उनसे घुले मिले रह सकते हैं। और देखिए ये पीला lovebird आप देख रहे हैं दोस्तों, रेड आई है ये, लुटिनो फिशर रेड आई। देखिए काफ़ी खूबसूरत है ये, अभी पकड़ा है मैंने, कॉलोनी में घूम रहा है निकल के, पट्ठा है ये भी। और दोस्तों एक और बात के पट्ठों को खिलाना तो है, लेकिन इतना भी नहीं कि ज़्यादा खिलाएंगे तो मोटे हो जाएंगे वो। जैसा मैंने बताया था आपको कि खिलाई पिलाई करें, खिलाई पिलाई हम बहुत ज़्यादा इसलिए करते हैं breeding पेयर की क्योंकि उनकी एनर्जी खर्च होती रहती है बच्चों में और अंडों में, तो इनकी इतनी खर्च नहीं होती, लेकिन बढ़ते ज़रूर ये भी हैं। तो विटामिन कैल्शियम सभी कुछ इनको देते रहें, सीड मिक्स दें, सॉफ्ट फूड दें, लेकिन थोड़ा सा बड़ों से कम दें, आप अपने हिसाब से दे सकते हैं। तो दोस्तों हमें क्या करना है कि कुछ पुराने और ख़राब पेयर भी निकालते रहना है और उनकी जगह नए lovebird हमें तैयार करना है, patthe taiyar karna है। तो दोस्तों आप lovebird ऐसे ही पालते रहिए, पलवाते रहिए, और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे तो उससे ये होगा कि जब भी कोई मैं अगला वीडियो अपलोड करूंगा तो फिर आपके नोटिफिकेशन पे आ जाया करेगा। तो मिलते हैं दोस्तों फिर एक अगले वीडियो के साथ, इजाज़त दीजिए।